नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके official YouTube channel Guruji special classes में। मैं हूं निमाई साना, आपके समक्ष उपस्थित हूं psychology विषय वस्तु को लेकर। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कशन करने वाले हैं व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिकों में एक महत्वपूर्ण मनोवैज्ञानिक है जिनका नाम है clerk louis hull. तो देखिए, आज हम डिस्कशंस करने वाले हैं clerk louis hull के बारे में। जैसे कि आपको पता है कि अधिगम के सिद्धांत को हम दो भागों में डिवाइड करके पढ़ते हैं। एक पढ़ते हैं हम व्यवहारवादियों के सिद्धांत और दूसरा पढ़ते हैं हम संज्ञानवादियों के सिद्धांत। तो व्यवहारवादियों के सिद्धांत में मैंने आपको चार साइकोलॉजिस्ट के बारे में बताया था कि जिनको हम डिटेल में स्टडी करेंगे और यहाँ से आपके एग्जाम्स में प्रश्न पूछे जाते हैं मैक्सिमम। तो उसमें मैंने आपको बताया था कि हम एडवर्ड ली थॉर्नडाइक के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद हम आईपी पावलोव के बारे में पढ़ेंगे यानी इवान पेट्रोविच पावलोव के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद हम ब्यूरस फ्रेडरिक स्किनर के बारे में पढ़ेंगे और उसके बाद हम clerk louis hull के बारे में पढ़ेंगे। तो अभी तक आपको लास्ट क्लासेस के माध्यम से आपको Edward Lee Thorndike, IP Pavlov and BF Skinner को मैंने बता दिए हैं, आप तक क्लासेस पहुंच चुके होंगे। अगर आपने देखा है तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट यानी GURUji Special Classes की प्लेलिस्ट पर जाकर इन थ्योरीज को आप डिटेल में स्टडी कीजिए, जहां पर मैंने बहुत अच्छे से आपको समझाया है। और स्टडी करने के बाद हम इस पर बेस्ड आधारित जो प्रश्न होंगे उनको प्रैक्टिस सेट के दौरान कवर करेंगे। देखिए, अभी तक आपने तीनों साइकोलॉजिस्ट कवर कर लिए हैं। आज हम व्यवहारवादियों में चौथे साइकोलॉजिस्ट को पढ़ेंगे जिनका नाम है clerk louis hull. तो चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं clerk louis hull के बारे में कि clerk louis hull ने क्या दिया है, उनकी थ्योरी का क्या नाम है जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि clerk louis hull एक व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक थे और इनकी थ्योरी का नाम था reinforcement theory. ध्यान रखेंगे इंग्लिश नेम को कि इनकी theory reinforcement theory is given by Clark Louis Hull, यानी कि reinforcement theory देने वाले जो मनोवैज्ञानिक उनका नाम है clerk louis hull यानी CL hull. ठीक, अब reinforcement theory को हम hindi में कहते हैं punarvalan_siddhant। तो आपसे सीधा सीधा एग्जाम्स में प्रश्न पूछा जाता है कि punarvalan_siddhant किसने दिया है, तो आप बताएंगे कि CL hull यानी clerk louis hull ने दिया है। लेकिन एक पॉइंट्स मैं आपको बता दूं स्टूडेंट्स, लास्ट क्लासेस में जब मैंने आपको ब्यूरस फ्रेडरिक स्किनर की थ्योरी को पढ़ाया था तब मैंने आपको बताया था कि जो reinforcement theory है वो CL hull ने दिए हैं, बट पुनर्वलन को जो सबसे अधिक महत्व जिस मनोवैज्ञानिक ने दिए हैं वो है आपके बीएफ स्किनर। और आपने देखा होगा कि बीएफ स्किनर की जो ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी है उसमें उन्होंने सबसे ज्यादा बात पुनर्बलन पर की है और उन्होंने दो प्रकार के पुनर्बलन पर बात की है। एक सकारात्मक होता है सकारात्मक पुनर्बलन और दूसरा नकारात्मक पुनर्बलन। यदि आप बच्चे को सकारात्मक पुनर्बलन देते हैं तो बच्चे उस क्रिया को दोहराते हैं यानी रिपीट करते हैं, और यदि आप बच्चों को नकारात्मक पुनर्बलन देते हैं तो उनकी क्रिया में कमी आती है। इसलिए स्टूडेंट्स यहाँ से एक डाउट्स बनता है और मैक्सिमम स्टूडेंट्स यहाँ पर मिस्टेक करते हैं अगर वो डिटेल में स्टडी ना करे तो।
देखिए यहाँ से प्रश्न बन सकता है कि पुनर्वलन को सबसे अधिक महत्व किस मनोवैज्ञानिक ने दिए हैं, तो अगर आपको वहां पर सी एल एल ऑप्शन में दिख भी जाए तो भी आपको उनके साथ नहीं जाना है, क्योंकि पुनर्वलन को जो सबसे अधिक महत्व दिया है वो दिया है बी एफ स्किनर ने। बट अगर आपसे कभी पूछा जाए कि पुनर्वलन का सिद्धांत किसने दिया है तो आपको बताना है सी एल हल। तो ये दो पॉइंट है जहां से आपको कंफ्यूजन हो सकते हैं, इसलिए मैंने आपको क्लियर कर दिए हैं। अब यहां से कोई कंफ्यूजन नहीं होगा और आपके एग्जाम्स में प्रश्न पूछा जा चुका है कि पुनर्वलन को सबसे अधिक महत्व किस मनोवैज्ञानिक ने दिए हैं। आपके यूपी टेट के एग्जाम्स में ये प्रश्न पूछे जा चुके हैं, इसलिए मैं आपको कंफर्म कर रहा हूं। आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। तो reinforcement theory को हम हिंदी में पुनर्वलन कहते हैं और इसको हम पुनर्वलन के सिद्धांत के नाम से जानते हैं। और इसी थ्योरी को स्टूडेंट्स हम सबलन का सिद्धांत भी कहते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए सबलन का सिद्धांत किसने दिया तो आप बताएंगे clerk Louis hull ने। और यदि आपसे पूछा जाए प्रवलन का सिद्धांत किसने दिया तो भी आप बताएंगे clerk Louis hull ने। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स ये अवकलन यहाँ पर शब्द नहीं आएगा, इसलिए आप तीनों नेम से ध्यान रखेंगे। पुनर्वलन का सिद्धांत किसने दिया है तो आप बताएंगे clerk Louis hull. सबलन का सिद्धांत किसने दिया है तो आप बताएंगे clerk Louis hull. और प्रवलन का सिद्धांत किसने दिया है तो आप बताएंगे clerk Louis hull. और इंग्लिश में आपको ध्यान रखना है reinforcement theory, ठीक। तो अब स्टूडेंट्स इसी सिद्धांत के कुछ उपनाम भी है जिनको आपको ध्यान रखने चाहिए। जैसे आपको यहाँ पर ध्यान रखना आवश्यकता ह्रासन। देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, इसको हम पढ़ते हैं आवश्यकता ह्रासन का सिद्धांत या फिर आवश्यकता अवकलन का सिद्धांत। ध्यान रखेंगे आवश्यकता ह्रासन का सिद्धांत हो सकता है या फिर आवश्यकता अवकलन का सिद्धांत हो सकता है। तो अगर आपसे कभी पूछा जाए कि आवश्यकता ह्रासन का सिद्धांत किसने दिया है तो आप बताएंगे सी एल हल ने, या फिर आवश्यकता अवकलन का सिद्धांत किसने दिया है तो भी आप बताएंगे सी एल हल। और इसी थ्योरी का एक उपनाम है जैविकीय avashyakta ka siddhant. तो अगर आपसे कभी पूछा जाए जैविकीय avashyakta ka siddhant तो भी आप बताएंगे clerk Louis hull. या फिर आपसे पूछा जाता है कि चालक न्यूनता का सिद्धांत, तो आप क्या बताएंगे, चालक न्यूनता का सिद्धांत भी आपके सी एल हल यानी clerk Louis hull का है। और इसी थ्योरी को हम जानते हैं परिकल्पित निगमन का सिद्धांत। अगर आपसे पूछा जाए परिकल्पित निगमन का सिद्धांत किसका है तो आप बताएंगे clerk Louis hull का। या फिर इसी को ही हम बोलते हैं निष्कर्ष या avashyakta ka siddhant, यानी निष्कर्ष का सिद्धांत या फिर आवश्यकता का सिद्धांत, तो ये भी आपको किसके नाम से बताने हैं, clerk Louis hull. तो ये सारे स्टूडेंट्स इसके उपनाम हैं, बट इन उपनामों से बेहतर है कि आप इसका इंग्लिश नेम ध्यान रखें reinforcement theory. और यहाँ से सीधा सीधा आपसे एग्जाम्स में पूछा जाता है कि reinforcement theory किसने दिया या फिर पुनर्वलन का सिद्धांत किसने दिया, तो आप बताएंगे Clark Louis Hull. I hope आपको यहाँ तक सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट इस थ्योरी में और क्या क्या है। तो देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर जो clerk Louis hull की reinforcement theory है, तो इस थ्योरी के बारे में clerk Louis hull का क्या कहना है। तो देखिए clerk Louis hull का कहना यह है कि जब कोई बच्चा क्रिया करता है तो हमें उस बच्चे को पुनर्वलन देना चाहिए। यानी कि मान लीजिए कि एक बच्चा है जो बार बार अनुक्रियाएं कर रहा हो और उसको हम पुनर्वलन दे रहे हैं तो वो बच्चा अपनी क्रिया को और जारी रखता है लंबे समय तक और ज़्यादा वो उसमें अनुक्रियाएं करता है, और जब वो अनुक्रियाएं करता है तो वो उद्दीपक को प्राप्त कर लेता है। ये आपका उद्दीपक है तो वो उस उद्दीपक को प्राप्त कर लेते हैं। यानी कि जो भी उस बच्चे का लक्ष्य होगा, जब उस बच्चे को अपने लक्ष्य को देखकर बच्चा अनुक्रिया करना शुरू करता है तो उस बच्चे को हमें क्या करना चाहिए, उस बच्चे को हमें पुनर्वलन देना चाहिए। क्योंकि यदि हम उस बच्चे को पुनर्वलन नहीं देंगे तो हो सकता है कि वो बच्चा अनुक्रियाएं करना छोड़ दे या बीच रास्ते में आधे अधूरे काम कर कर छोड़ दे। तो इसीलिए जब भी कोई बच्चा किसी लक्ष्य को देखता है और वो अनुक्रिया करता है और वो अनुक्रिया करता है तो हमें उस बच्चे को पुनर्वलन देना चाहिए। और पुनर्वलन भी कैसे देने चाहिए, हमें सकारात्मक पुनर्वलन देने चाहिए। अगर हम सकारात्मक पुनर्वलन देंगे तो वो बच्चा उस क्रिया को जारी रखेगा और ज़्यादा उस पर अनुक्रियाएं करेगा, और जब वो बच्चा उस पर अनुक्रिया करेगा तो एक समय ऐसा आएगा कि वो उस उद्दीपक को प्राप्त कर लेगा और इस तरीके से उसका अधिगम सफल हो पाएगा। इसका मतलब ये है कि जब भी आपको किसी चीज़ की आवश्यकता होती है तभी आप उसके लिए क्रिया करते हैं, और जब आप उसके लिए क्रिया करते हैं यानी अनुक्रिया करते हैं, मनोवैज्ञानिक भाषा में क्रिया को हम अनुक्रिया कहते हैं, तो जब आपको किसी चीज़ की आवश्यकता होती है और आप उसके लिए अनुक्रिया करते हैं तभी आपको वो चीज़ प्राप्त होती है, और जब आपको वो चीज़ प्राप्त हो जाती है तभी हम उसको क्या कहते हैं, अधिगम कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए स्टूडेंट्स, अभी मैं आपको बता दूं, आपने अपने लाइफ में बहुत ज़्यादा मेहनत की है, आप इतने स्टडी करने के बाद इस पोजीशन पर आए हैं, लेकिन अभी भी आपको जॉब नहीं मिली है और आपने यूपी टेट क्वालिफाई करके super tet की तैयारी कर रहे हैं। तो super tet आप क्यों तैयारी कर रहे हैं या फिर इतनी मेहनत आप क्यों कर रहे हैं? क्योंकि आपको एक गवर्नमेंट टीचर बनना है, यानी कि आपको एक प्राइमरी एजुकेशन पर यानी कि प्राइमरी लेवल पर टीचर बनना है, जिसके लिए आपकी रिक्वायरमेंट, आपकी आवश्यकता क्या है? आपकी आवश्यकता प्राइमरी टीचर होने की वजह से ही आप क्या कर रहे हैं, अनुक्रियाएं कर रहे हैं, यानी कि अनुक्रिया क्या, super tet की तैयारी कर रहे हैं। और जब आप अनुक्रियाएं करेंगे तभी आपको प्राइमरी टीचर की जो उपलब्धि है वो प्राप्त होगी, और जब आपको प्राप्त हो जाएगी तब आपका अधिगम होगा। फॉर एग्जाम्पल के लिए जो टीचर आपके अड़सठ हज़ार पाँच सौ में और उनहत्तर हज़ार में चयनित हो चुके हैं, अभी आप उनसे उनसे जाके पूछिए, या फिर अगर आपके आसपास है तो आप उनसे पूछते हैं, उनसे सजेशन लेते हैं, उनसे गाइडेंस मांगते हैं कि हमें इस जॉब को प्राप्त करने के लिए कैसे कैसे तैयारी करनी चाहिए। तो आप उनसे इसीलिए पूछ रहे हैं क्योंकि उनका अधिगम हो चुका है और आप भी अधिगम करना चाहते हैं, तो आप उस लेवल तक पहुंचने के लिए उसके लिए क्या-क्या करना चाहिए, किस किस तरीके से स्ट्रेटजी करनी चाहिए, ये सब चीज़ें आप उनसे पूछते हैं। तो मेन उद्देश्य वही है स्टूडेंट्स की जब तक आपको किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं होगी तब तक आप अनुक्रिया नहीं करेंगे, और जब आप अनुक्रिया करेंगे तभी आपको वो चीज़ प्राप्त होगी और उसी को ही हम क्या कहेंगे, अधिगम कहेंगे। तो इसका मतलब ये सीधा सीधा व्यवहारवादियों से जुड़े थे। और इसी क्रम में स्टूडेंट्स एक थॉट आपने सुना होगा कि आवश्यकता आविष्कार की जननी है, यानी कि जब भी आपको किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं होती तब तब आप उसका आविष्कार भी नहीं करते। जब आपको किसी चीज़ की आवश्यकता होती है तभी आप उसकी खोज करते हैं और तभी आप उसका आविष्कार कर पाते हैं। इसीलिए रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, यानी कि नीड बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आवश्यकता आविष्कार की जननी इसीलिए कहा जाता है। अब स्टूडेंट्स इसमें क्या है कि आवश्यकता को बहुत ज़्यादा महत्व दिया गया है। उन्होंने कहा है कि जब जब तक आपको आवश्यकता नहीं होगी तब तक आप अनुक्रिया नहीं करेंगे। लेकिन एज अ टीचर आपका क्या रोल है कि जो बच्चे जिस बच्चे को आवश्यकता होगी यानी कि एजुकेशन लेना होगा तो अनुक्रिया तो करेगा, बट उस अनुक्रिया के दौरान यदि आप पुनर्वलन देंगे तो वो उस अनुक्रिया को जल्दी करने की कोशिश करेगा या उसकी करने की गति में बढ़ोतरी हो जाएगी और वो चीज़ें उससे जल्द से जल्द प्राप्त होगी और जैसे जैसे उसे जल्द प्राप्त हो जाएगी तो उसका अधिगम भी सफल हो पाएगा। इसीलिए आवश्यकता जरूरी है और इसीलिए इनकी थ्योरी के उपनाम है आवश्यकता राशन का सिद्धांत या फिर आवश्यकता अवकलन का सिद्धांत या फिर हम इनको कहते हैं avashyakta ka siddhant या जैविकी avashyakta ka siddhant. तो सबसे ज्यादा जरूरी क्या है, आवश्यकता। आई होप आपको ये reinforcement theory के बारे में जो स्टोरी है ये क्लियर हो गए होंगे। तो चलिए स्टूडेंट देखते हैं इनका शैक्षिक महत्व एवं व्यावहारिक उपयोगिता क्या है। तो देखिए इस थ्योरी में शैक्षिक महत्व या फिर व्यावहारिक उपयोगिता ये है कि बच्चों को उसी प्रकार से पढ़ाना चाहिए जिस प्रकार से बच्चों को आवश्यकता है, अर्थात बच्चों को बार बार पुनर्वलन देना चाहिए। देखिए यहाँ पर साफ साफ कहा गया है कि आप जो reinforcement theory यानी पुनर्वलन का सिद्धांत या सवलन का सिद्धांत या फिर प्रवलन का सिद्धांत जो आप पढ़ रहे हैं, तो इस थ्योरी के बारे में clerk Louis hall का मानना ये है कि बच्चों को जब आप पढ़ाते हैं तो बच्चों को उसी प्रकार से पढ़ाना चाहिए जिस प्रकार से बच्चों को आवश्यकता है, यानी कि बच्चों को जिस चीज़ की आवश्यकता होगी, जैसे आवश्यकता होगी, आपको उस बच्चे को उसी प्रकार से पढ़ाना होगा। और बच्चे को आपको क्या करना पड़ेगा, बार बार पुनर्वलन देना पड़ेगा। जैसे जैसे आप बच्चे को बार बार पुनर्वलन देंगे तो उस बच्चे को वो चीज़ बहुत जल्द प्राप्त हो जाएगी, क्योंकि उसकी क्रिया करने में और ज़्यादा गति उत्पन्न होगी और जितना ज़्यादा वो जल्दी अपनी स्पीड को बढ़ाएगा तो उसे उस चीज़ की प्राप्ति भी बहुत जल्दी होगी। फॉर एग्जाम्पल के लिए इस समय आपके लिए जैसे एज अ स्टूडेंट्स आप super tet की तैयारी कर रहे हैं तो आप जितना ज़्यादा आपको पुनर्वलन मिलेगा, जैसे आपके टीचर्स होते हैं या फिर आपके जो गाइडर्स होते हैं या फिर जो आपके एल्डर्स होते हैं जो आपसे बड़े हैं जो आपको मोटिवेट करते हैं, तो उससे आपको क्या मिलती है, एनर्जी मिलती है, आपको अच्छा लगता है। इसका मतलब ये सारे के सारे पुनर्वलन के फॉर्मेट्स हैं। बस बात अलग है कि आप पुनर्वलन को यहाँ पर अभिप्रेरणा कह रहे हैं, बट पुनर्वलन का मतलब यही है स्टूडेंट्स कि अगर आप किसी से मिलते हैं और वो आपको मोटिवेट कर देते हैं और आपकी क्रिया करने में गति उत्पन्न हो जाती है तो उसी को ही पुनर्वलन कहते हैं। तो शैक्षिक महत्व वही है कि जब आप बच्चों को पढ़ाएं तो आप बच्चों को बार बार पुनर्वलन दें।
आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। और लास्ट पॉइंट स्टूडेंट्स ये है कि पुनर्वलन देने से बच्चों में रुचि उत्पन्न होती है। देखिए, जब आप बच्चों को पुनर्वलन देते हैं यानी रेनफोर्समेंट देते हैं तो उनमें इंटरेस्ट उत्पन्न होता है, और जब उनमें इंटरेस्ट उत्पन्न होता है तो जिससे अधिगम स्थायी हो पाता है। और इस तरीके से जब बच्चे इंटरेस्टेड होते हैं और वो और ज़्यादा मेहनत करते हैं और तीव्र गति से करते हैं, उनकी स्पीड भी डबल हो जाती है, तो वो जो भी चीज़ें सीखते हैं, अधिगम करते हैं, वो कैसे हो जाते हैं, स्थायी हो जाते हैं। तो यही उद्देश्य है एज अ टीचर आपको करने की आवश्यकता है। लेकिन यहाँ पर स्टूडेंट्स इस थ्योरी को आप इसीलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, आपके व्यवहार में चेंजेस होने चाहिए, तभी आप बच्चों के साथ अच्छे तरीके से डील कर पाएंगे। और आयोग भी आपसे चाहती है कि आप ये सारी चीज़ें पढ़ कर आएँ, क्योंकि आप तो अभी पढ़ेंगे अपने एग्जाम्स में क्वेश्चंस को सही करने की वजह से, बट आप जब क्वेश्चन को सही करने के लिए इस थ्योरी को पढ़ेंगे आप डिटेल में, तब आपको रियलाइज हो जाएगा और आपके व्यवहार में भी चेंजेस आ जाएंगे। आई थिंक यहाँ तक सारे पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। आशा करता हूं कि ये जो थ्योरी है ये छोटा सा थ्योरी है, बट आपको सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे और यहाँ से जो भी प्रश्न बनते हैं वो आपसे गलत नहीं होंगे। यहाँ से सारे पॉइंट्स आपको मैंने क्लियर कर दिए हैं। इस थ्योरी के लिए इतना ही सफिशिएंट है। जो भी प्रश्न आएगा अब आप इस टॉपिक से रिलेटेड अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है तो आप इजीली कर पाएंगे। लेकिन मैं स्टूडेंट्स बता दूं आपको कि इनसे पहले जो थ्योरी मैंने बताई है आपको, Edward Lee Thorndike, B F Skinner, I P Pavlov, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें चांसेस कम होते हैं, पहले उनसे पूछे जाते हैं, लेकिन एग्जामिनर का पॉइंट ऑफ व्यू आप नहीं ध्यान रख सकते कि वो कहाँ से क्वेश्चन पूछ ले। हो सकता है कि वो फेवरेट टॉपिक्स को छोड़ दे, क्योंकि ज़्यादातर बच्चे फेवरेट टॉपिक पर जाएंगे, तो इसीलिए फेवरेट टॉपिक को छोड़कर वो यहाँ से प्रश्न उठा ले। हालांकि यहाँ से टेट में अब तक बहुत बार प्रश्न पूछे गए, इसलिए मैंने आपको बता दिए हैं और ये व्यवहारवादियों से जुड़े हुए हैं, इसलिए भी आपको बताना जरूरी था। तो आई होप आपको यहाँ तक सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि इसी तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं आपके लिए बनाऊँ तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद, जय हिंद।